Directly in your device. For more videos, press the subscribe button and also turn on the bell notifications to receive the updates directly in your device. तो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। मैं Vikas Nehra फिर से एक बार हाजिर हूं लाइव आप सभी लोगों के साथ हमारी इस Live Linux Training का सेशन नंबर 84 लेकर। और आज के इस सेशन में हम बात करने वाले हैं Backup Management के बारे में। आज के सेशन में हम सीखेंगे कि कैसे हम अपनी मशीन का Backup किसी रिमोट सर्वर पर ले सकते हैं। तो पहले मैं आपको बताऊंगा कि कैसे हम लोकली सेम मशीन में एक जगह से दूसरी जगह पे कैसे Backup लेते हैं, और फिर मैं आपको सिखाऊंगा कि कैसे हम एक मशीन से दूसरी मशीन पर कैसे Backup लेते हैं किसी पर्टिकुलर डायरेक्टरी या फिर फाइल्स का। और इसके लिए हम यूज़ करेंगे RSYNC यूटिलिटी का। फिर मैं आपको ये भी सिखाऊंगा कि कैसे हम इस Backup को ऑटोमेट कर सकते हैं, कैसे हम अगर चाहें तो ये Backup ऑटोमेटिकली किसी रिमोट मशीन पर होता रहे। तो उसके लिए फिर हम RSYNC के साथ Crontab यूटिलिटी का यूज़ करेंगे। तो आज का सेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। एज़ यूजुअल सब कुछ मैं आपको प्रैक्टिकली यहाँ करके दिखाने वाला हूँ। और मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा आप सेशन को शुरू से लेकर आखिर तक पूरा देखिएगा, और कहीं भी कोई डाउट है अगर आपको तो आप कमेंट करके लाइव चैट के माध्यम से हमसे जुड़ सकते हैं। और आज का जो सेशन है इसमें हर कोई जो भी हमारे चैनल का सब्सक्राइबर है वो यहाँ कमेंट कर पाएगा। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो आप चाहें तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर सकते हैं, क्योंकि जब तक आप सब्सक्राइब नहीं करेंगे आप यहाँ कमेंट नहीं कर पाएंगे। अब से सही पाँच मिनट के बाद मैं सेशन को स्टार्ट करूँगा। और जैसा मुझे आप लोगों ने रिक्वेस्ट किया था कि एग्जैक्टली नौ बजे ही सेशन शुरू किया कीजिए, तो आज से हम वो चीज़ इंप्लीमेंट कर रहे हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो जॉब वगैरह करते हैं तो उनको दिक्कत होती है अगर हम पाँच दस मिनट पहले सेशन स्टार्ट कर देते हैं तो। तो इसलिए मैंने आज जानबूझकर सही नौ बजे सेशन शुरू किया है। तो मैं आप लोगों के कमेंट ले लेता हूँ। Akash Agarwal ji good evening, Chandra Sharma ji good evening, Anil Penumala ji good evening, Amit Pandey ji good evening, everybody please wait. नहीं, अब वेट करने की ज़रूरत नहीं है, नौ बजे का मतलब नौ बजे है। I am very punctual and always on time. Rajesh Singh good evening. Amit Pandey कह रहे हैं सेशन चालू होने वाला है, सेशन चालू हो चुका। Rajesh ji no issue. Rohit Bhardwaj good evening, Nazima Rahman kitchen good evening, Abhijeet ji कह रहे हैं good evening sir, take care once again, very nice session and well explain in all details as you always help us, thank you so much. अभी तो सेशन शुरू भी नहीं किया दोस्त। Shubham Shukla ji good evening, Abdul Rashid Mohammad Aamir ji good evening, Deepak Singh Nayal ji good evening, Abhinav Kumar Ramesh Manjhi, Sanjeev Kumar Mishra ji good evening. Sorry.
रवि पांडे कह रहे हैं बैश शेल स्क्रिप्ट कब स्टार्ट कर रहे हो? बैश Shell Scripting एक बार हमारे सी एस से ख़त्म कर लें, उसके बाद स्टार्ट करेंगे। Selvam ji good evening, Abdul Rashid ji good evening, Jeete ji good evening, Sanjay Tripathi good evening, Ankita Das good evening, Debashish Nanda ji good evening, Numhan ji good evening, Akhilesh Mathur ji good evening. तो दोस्तों सबके कमेंट ले लिए, अब मैं सेशन के बाद में आप लोगों से यहाँ जुड़ूंगा। एक छोटा सा अपडेट आपको देना चाहता हूँ। <clears throat> जैसे कि आपको मालूम है, हम अपने चैनल पर 10 अप्रैल से फास्ट ट्रैक कोर्स स्टार्ट कर रहे हैं, जिसमें हम सारे सर्वर्स RHCE की पूरी डिटेल्स, मतलब जितने भी टॉपिक्स RHCE का पार्ट हैं वो सारे टॉपिक्स और Shell Scripting, ये सब कुछ हम कवर करने वाले हैं। और उसकी फ़ीस हमने रखी है 4500 इंडियन नेशनल रुपीज़। अगर आप किसी दूसरे कंट्री से उसको ज्वाइन करना चाहते हैं तो उसका चार्ज है सिक्सटी फाइव डॉलर्स। तो आप चाहें तो फिर उसको पेपल के माध्यम से भी हमसे जुड़ सकते हैं। 24 लोग ज्वाइन कर चुके हैं, टोटल सीट जो है वो 25 हैं और एक सीट अभी वैकेंट है। हालांकि 4 सीट ऐसी हैं जो रिजर्व्ड हैं। 1 अप्रैल को अगर वो लोग ज्वाइन नहीं करते हैं, 4 लोग हैं ऐसे जिन्होंने रिजर्व करके रखा है, तो फिर आप लोग और हम 4 लोगों को मौका दे सकते हैं ताकि वो इस ट्रेनिंग प्रोग्राम का हिस्सा बन सकें। तो जितने भी लोग यहाँ जल्दी से इस ट्रेनिंग को कंप्लीट करना चाहते हैं, हमारी कोशिश रहेगी कि अगले 2 महीने में हम उसको ख़त्म कर दें एनी how, तो वो लोग हमें वहाँ फास्ट ट्रैक कोर्स में ज्वाइन कर सकते हैं। और तरीका मैंने बता रखा है, आप टेलीग्राम में सारी डिटेल प्राप्त कर पाएंगे। तो चलिए बिना समय गवाए आज के सेशन, सेशन को शुरू करते हैं। आपको सीधे लेकर चलता हूँ <clears throat> मोबा एक्सट्रीम की स्क्रीन पर। तो यहाँ मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ कि मैं यहाँ सेंटोएस 8 स्ट्रीम की मशीन यूज़ कर रहा हूँ और आज मैं यहाँ 2 मशीन्स यूज़ कर रहा हूँ। एक मशीन को हम as a backup source treat करेंगे और दूसरी को एज अ Backup डेस्टिनेशन। हालांकि Backup Management के लिए ऑर्गेनाइजेशन में अलग टीम्स होती हैं, Backup की टीम अलग होती है और वहाँ अलग अलग तरह के टूल्स यूज़ किए जाते हैं सर्वर्स का Backup लेने के लिए, फाइल सिस्टम का Backup लेने के लिए। टिवोली TSM करके एक टूल होता है, एक साइमनटेक करके टूल होता है, काफ़ी फेमस हैं दोनों टूल्स। इनका यूज़ किया जाता है इंक्रीमेंटल Backup के लिए और कंप्लीट Backup के लिए भी। लेकिन बीइंग अ Linux Linux एडमिन आपको भी Backup लेना आना चाहिए और इसके लिए फिर कोई अलग से टूल आप यूज़ ना करें। आप चाहें तो बहुत आसानी से RSYNC कमांड का यूज़ करते हुए लोकल बैकअप्स भी ले सकते हैं और रिमोट मशीन पर भी Backup ले सकते हैं। तो पहले जानते हैं कि RSYNC क्या होता है। RSYNC का मतलब होता है रिमोट सिंक्रोनाइजेशन और ये एक ऐसी यूटिलिटी है जो किसी भी यूनिक्स लाइक ऑपरेटिंग सिस्टम के अंदर वर्क करती है। इसकी हेल्प से आप फाइल्स और डायरेक्टरीज सबको Backup कर सकते हैं, लोकली भी और दो मशीन्स के बीच में भी। और यहाँ आप चाहे तो SSH या RSH के साथ भी इसको यूज़ कर सकते हैं, आप चाहें तो TCP के साथ इसको यूज़ कर सकते हैं। तो आज के सेशन में हम <clears throat> जब रिमोट सर्वर पर फाइल्स को कॉपी करेंगे, उनको सिंक करेंगे, तो हम एस एस एच यूटिलिटी का वहाँ यूज़ करेंगे। एस एस एच के थ्रू हम वो सारा काम वहाँ करने वाले हैं। तो चलिए सबसे पहले हम क्या करने वाले हैं, सबसे पहले हम अपनी मशीन में होस्ट नेम सेट करने वाले हैं। तो पहले हम जो हमारा Backup सोर्स सर्वर है उस पर चलेंगे और उसका नाम सेट करेंगे ताकि हमें आसानी रहे समझने में। तो मैं इसका नाम सेट कर रहा हूँ Backup हाइफन सोर्स। तो उसके लिए हम host name C T L set hyphen host name command यहाँ चलाएंगे और <clears throat> जैसे ही मैं एंटर प्रेस करूँगा तो ये होस्ट नेम यहाँ सेट हो चुका है। अब होस्ट नेम में जो हमने चेंज किया ये यहाँ इफेक्टिव हो, ये हमें दिखे, इसके लिए हम एक बार लॉग आउट करके दोबारा से लॉग इन करेंगे अपनी मशीन में। तो अब होगा क्या कि ये जो होस्ट नेम हमने सेट किया है हमें दिखना शुरू हो जाएगा। तो अब आप यहाँ देख पा रहे होंगे कि Backup सोर्स के नाम से हमने इसमें होस्ट नेम सेट कर दिया है। अब हम एक बार ये चेक करेंगे कि रेपोजिटरीज हमारी मशीन में काम कर रही हैं या फिर नहीं। तो उसके लिए हम यहाँ यम रेपो इंस्टॉल कमांड का यूज़ करेंगे। तो देखिए रेपोजिटरीज ऑलरेडी इनेबल्ड हैं। और उसके बाद हम चेक करेंगे कि क्या हमारी मशीन में RSYNC का पैकेज इंस्टॉल है या नहीं। तो उसके लिए हम R P M hyphen Q A grep rsync command चलाएंगे। तो ये इस तरीके से आउटपुट हमें यहाँ दिखना चाहिए। इन केस ये आउटपुट आपको यहाँ नहीं दिखता है तो फिर आप यम इंस्टॉल या D N F install command का यूज़ करके वहाँ RSYNC लिख देंगे। तो उससे क्या होगा कि आ, ये वाला पैकेज आपकी मशीन में रेपोजिटरीज से इंस्टॉल हो जाएगा। इस पैकेज के बिना आप Backup नहीं ले पाएंगे क्योंकि हम यहाँ RSYNC की ही बात कर रहे हैं और RSYNC के थ्रू ही हम पूरा Backup यहाँ लेंगे। तो देखिए पैकेज ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है, जैसे मैं आपको दिखा चुका हूँ। आपको अगर इस पैकेज की सारी जानकारी प्राप्त करनी है, आपको मालूम है R P M hyphen Q I command से आप वो सारी जानकारी यहाँ प्राप्त कर सकते हैं। चलिए, तो पैकेज हमने वेरीफाई कर लिया कि हमारी मशीन में है। पहले मैं आपको दिखाऊंगा कि हम लोकली Backup कैसे लेंगे। तो उसके लिए हम चलते हैं नॉर्मल यूज़र के अकाउंट में, Vikas Nehra यूज़र के। तो ये Vikas Nehra जो है एक नॉर्मल यूज़र अकाउंट है और इसकी होम डायरेक्टरी में हम यहाँ एक डायरेक्टरी और बना लेते हैं Backup के नाम से, और सीधे इस Backup डायरेक्टरी के अंदर चले जाते हैं क्योंकि इसी के अंदर हम कुछ फाइल्स क्रिएट करेंगे जिनका मैं लोकली Backup आपको लेकर दिखाऊंगा। तो यहाँ हम कुछ फाइल्स क्रिएट करने वाले हैं। तो चलिए मैं यहाँ एक ही बारी में दस फाइलें क्रिएट करता हूँ। वन टू टेन, टेस्ट वन से लेकर टेस्ट टेन तक के नाम मैंने इनको दिए हैं, टी एक्स टी फाइल्स हैं सारी। एक फ़ाइल हम यहाँ और क्रिएट कर लेते हैं कैल डॉट टी एक्स टी के नाम से। इसमें मैंने कैलेंडर डाल दिया है इस मंथ का, मार्च दो हज़ार बाईस का। और अब हम एक फ़ाइल और क्रिएट कर लेते हैं वी आई एडिटर का यूज़ करते हुए। तो उसको मैं नाम देता हूँ Nehra dot T X T और इसमें हम लिखते हैं welcome to Nehra classes YouTube channel.
चेंजेस को सेव कर देते हैं, कंटेंट को वेरीफाई करते हैं। बिल्कुल जो हमने डेटा उसमें मेंशन किया था वो आ चुका है। अब हम क्या करेंगे, अब हम यहाँ से RSYNC के थ्रू इन सारी फाइल्स को Backup करेंगे किसी दूसरी लोकेशन में। तो हम टीएमपी के अंदर एक Backup के नाम से डायरेक्टरी क्रिएट कर लेते हैं। मैं एक बार आपको दिखा भी देता हूँ। देखिए हमने Backup नाम की डायरेक्टरी बना दी है टीएमपी के अंदर और इस लोकेशन में हम ये सारी फाइल्स कॉपी करने वाले हैं। तो हम RSYNC कमांड का यूज़ करें उससे पहले एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ कि RSYNC के साथ कौन-कौन से ऑप्शंस होते हैं जिनका हम यूज़ कर सकते हैं। तो आप यहाँ चाहें तो हाइफन ई यूज़ कर सकते हैं रिमोट सर्वर पर, पर फाइल कॉपी करने के लिए, हाइफन वी कर सकते हैं वर्बोज के लिए ताकि आपको आउटपुट पे चीज़ें दिखें, हाइफन ए कर सकते हैं अगर आप फाइल्स और डायरेक्टरी सब कुछ कॉपी करना चाहते हैं। तो इस तरीके से ऑप्शंस हैं, आप इनकी डिटेल्स एक बार चेक कर लीजिएगा। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसे हम RSYNC कमांड के थ्रू इन फाइल्स को वहाँ कॉपी करेंगे। तो हम लिखेंगे RSYNC और उसके बाद अगर आप प्रोसेस को यहाँ देखना चाहते हैं तो उसके लिए आप साथ में हाइफन वी भी लगा सकते हैं। तो चलिए RSYNC हाइफन वी हमने लगा दिया। उसके बाद जो कंटेंट्स हैं उनका पूरा पाथ, तो Vikas Nehra की होम डायरेक्टरी में Backup नाम की डायरेक्टरी है और उसमें कुछ फाइल्स हैं, तो उनके लिए मैं यहाँ एस्ट्रिक लगा रहा हूँ और ये हमारी सोर्स फाइल्स का पाथ हो गया। और उसके बाद हम यहाँ डेस्टिनेशन डायरेक्टरी का पाथ मेंशन करेंगे जहाँ हम इनको कॉपी करने वाले हैं RSYNC का यूज़ करते हुए। तो जैसे ही हम यहाँ डेस्टिनेशन डायरेक्टरी का पाथ मेंशन करेंगे और एंटर प्रेस करेंगे तो ये सारी फाइल्स कॉपी हो जाएंगी। और अब हम अगर इस लोकेशन पर जाएंगे टीएमपी डायरेक्टरी के अंदर Backup के अंदर और कंटेंट्स को लिस्ट करेंगे तो यहाँ सारी फाइल्स और डायरेक्टरीज हमें देखने को मिल जाएंगी। एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ कि इसमें कंटेंट्स जो हैं फाइल्स के अंदर वो भी इंटैक्ट हैं, एज इट इज़ हैं, जैसे हमने सोर्स वाली लोकेशन पर डेटा उनमें मेंशन किया था। तो आप देख पा रहे होंगे कि सारा का सारा डेटा कॉपी हो चुका है बहुत ही आसानी के साथ। और इसी प्रोसेस को अगर आप ऑटोमेट करना चाहते हैं, आप चाहते हैं मैनुअली मुझे यहाँ ये कमांड ना चलानी पड़े, तो फिर आप यहाँ स्क्रिप्ट बनाकर उसको Crontab में सेट कर सकते हैं। वो मैं अभी थोड़ी देर के बाद आपको बताने वाला हूँ। अगर आप प्रोसेस भी देखना चाहते हैं जब आपने फाइल्स को कॉपी किया उस टाइम पर किस तरीके से फाइल्स कॉपी हुई, मतलब प्रो, प्रोग्रेस जो है फाइल्स की कॉपी होने की, उसको भी अगर आपको स्क्रीन पर मॉनिटर करना है तो उसके लिए आप यहाँ हाइफन हाइफन प्रोग्रेस ऑप्शन का फिर यूज़ कर सकते हैं। तो एक बार हम क्या करते हैं, पहले एक बार हम ये जो हमारी टीएमपी के अंदर Backup वाली डायरेक्टरी है इसके अंदर से सारी फाइल्स को यहाँ से डिलीट कर देते हैं। और अब मैं इस बार Backup वाली लोकेशन में जब फाइल्स को कॉपी करूँगा तो मैं यहाँ प्रोग्रेस भी शो करूँगा। तो उसके लिए मैं यहाँ हाइफन हाइफन प्रोग्रेस भी लिख दूंगा लास्ट में। तो आप RSYNC कमांड में जब सोर्स और डेस्टिनेशन पूरा पाथ मेंशन कर लें, लास्ट में लिख दें हाइफन हाइफन प्रोग्रेस। तो इससे क्या होगा, इस तरीके से प्रोग्रेस भी शो होगी। अब यहाँ बहुत थोड़ी सी फाइल्स थी, फटाफट कॉपी होगी, तो इस तरीके से इसने हमें आउटपुट यहाँ शो किया स्क्रीन पर। और अब हम यहाँ अगर कंटेंट्स को लिस्ट करते हैं तो हमें सारी फाइल्स यहाँ देखने को मिल जाएंगी।
तो इस तरीके से हम आसानी से लोकली अपनी मशीन में एक लोकेशन से दूसरी लोकेशन में Backup ले सकते हैं। अब चलिए हम Vikas Nehra के अकाउंट से बाहर आ जाते हैं, रूट यूज़र के अकाउंट में आ जाते हैं और अब मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे हम एक मशीन से दूसरी मशीन के बीच में फाइल्स को कॉपी करेंगे। तो यहाँ हम रूट पर एक डायरेक्टरी बना लेते हैं जिसको हम नाम देते हैं Backup सोर्स, और इस Backup सोर्स वाली डायरेक्टरी के अंदर अब हम चले जाएंगे और वहाँ कुछ फाइल्स क्रिएट कर लेंगे। तो चलिए मैं इस Backup सोर्स वाली डायरेक्टरी में चला जाता हूँ और कुछ फाइल्स क्रिएट कर लेता हूँ और कंटेंट्स को लिस्ट कर देता हूँ। तो देखिए मैंने 10 फाइलें यहाँ क्रिएट कर ली हैं और मैं यहाँ एक और फाइल क्रिएट करने वाला हूँ nehra dot T X T के नाम से, और मैं इसमें लिखता हूँ Nehra classes are awesome. Changes को सेव कर देता हूँ और <clears throat> एक फाइल में कैलेंडर भी हम डाल देते हैं ताकि बाद में वेरीफाई करने में हमें आसानी रहे। तो हमने यहाँ टोटल 12 फाइलें बना ली हैं। अब हम क्या करने वाले हैं कि हम एक लोकेशन से, मतलब इस मशीन से, ये पूरे के पूरे डेटा को कॉपी करेंगे किसी दूसरी रिमोट मशीन पर। तो अब हमें एक क्लाइंट मशीन आप उसको कह सकते हैं, उसकी ज़रूरत पड़ेगी। तो हमारे पास ऑलरेडी एक दूसरी मशीन है, तो मैं यहाँ से आपको सीधे लेकर चलता हूँ हमारी दूसरी मशीन में, और ये भी सेंटोस 8 स्ट्रीम पर रन कर रही है। आप चाहें तो Redhat 8 भी यूज़ कर सकते हैं। इसमें सबसे पहले हम होस्ट नेम सेट करते हैं, दोबारा लॉगिन करते हैं ताकि होस्ट नेम यहाँ हमें दिखना शुरू हो जाए। तो अब आप देख पाएंगे कि Backup डेस्टिनेशन के नाम से हमने इसमें होस्ट नेम सेट कर दिया ताकि हमें आसानी रहे समझने में कि हम कौन सी मशीन पर काम कर रहे हैं। एक बार चेक करते हैं कि रेपोजिटरीज इनेबल्ड हैं या नहीं, तो रेपोजिटरीज भी यहाँ ऑलरेडी इनेबल्ड हैं। अब हम एक बार चेक करते हैं कि RSYNC का पैकेज यहाँ है या नहीं, तो RSYNC का पैकेज भी यहाँ ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है। अगर इंस्टॉल ना हो तो फिर आप yum install rsync hyphen y command चला के इसको इंस्टॉल कर पाएंगे बहुत ही आसानी के साथ अपनी रेपोजिटरीज़ की मदद से। इतना काम आपको करके रखना है। अगर RSYNC का पैकेज पहले से नहीं है तो आप उसको फिर इंस्टॉल कर लें, उसके बाद ही आप आगे बढ़ें। तो मैंने आपको दिखाया था पैकेज पहले से ही है, तो हमें ज़रूरत ही नहीं है यहाँ वेट करने की। अब हम यहाँ एक डायरेक्टरी और बना लेते हैं Backup डेस्टिनेशन के नाम से, जिसमें कि वो डेटा हम कॉपी करेंगे RSYNC कमांड का यूज़ करते हुए। अब हम ये जो हमने यहाँ डायरेक्टरी बनाई है इसका यूज़ करेंगे। तो एक बार हम इस डायरेक्टरी के अंदर चले जाते हैं और मैं आपको दिखा देता हूँ कि यहाँ कोई भी फाइल्स, कोई भी डायरेक्टरीज अभी मौजूद नहीं है, ठीक है। और अब हम जब RSYNC कमांड का यूज़ करते हुए डेटा को कॉपी करेंगे तो ऑटोमेटिकली फाइल्स यहाँ आपको देखने को मिलेंगी। तो वापस चलते हैं अपने सर्वर पर और अब हम यहाँ से RSYNC कमांड के थ्रू डेटा कॉपी करेंगे। तो पहले मैं आपको मैनुअली करके दिखाऊंगा, बाद में मैं इस प्रोसेस को आपको ऑटोमेट करके दिखाऊंगा। तो <clears throat> हम यहाँ जो कमांड है वो कुछ इस तरीके से चलाएंगे, RSYNC hyphen V, V का मतलब है वर्बोज। अब हम यहाँ एस एस एच का यूज़ करेंगे क्योंकि ये दूसरी मशीन है जिस पर हमें डेटा कॉपी करना है। तो उस ऑप्शन को इनेबल करने के लिए हम यहाँ हाइफन ई फ्लैग का यूज़ करते हैं। उसके बाद फिर हम लिखते हैं एस एस एच और फिर जो आपकी सोर्स डायरेक्टरी है जहाँ से आपको डेटा कॉपी करना है वो आप मेंशन करेंगे स्पेस देकर। और फिर जिस यूज़र अकाउंट का यूज़ करते हुए आपको वो डेटा कॉपी करना है, जिस सर्वर पर करना है और उसकी जिस लोकेशन पर करना है, वो सारी की सारी इन्फॉर्मेशन आप यहाँ इस तरीके से मेंशन करेंगे स्पेस देने के बाद। तो हमने यहाँ लिखा rsync hyphen V, V का मतलब है वर्बोज, ई का मतलब है कि यहाँ हम एस एस एच के थ्रू उसको कॉपी करेंगे। फिर हम लिखेंगे एस एस एच क्योंकि हमें एस एस एच एक्चुअली करना पड़ेगा। फिर हम यहाँ लिखेंगे डेस्टिनेशन सोर्स जो है जहाँ से हमें डेटा कॉपी करना है। उसके बाद root at the rate server का आईपी एड्रेस और किस लोकेशन पर करना है उसकी पूरी डायरेक्टरी का पाथ। और फिर जैसे हम यहाँ एंटर प्रेस करेंगे ये हमें ऑथेंटिसिटी चेक करने के लिए येस बोलेगा, हम यहाँ एज येस लिखेंगे। फिर हमें यहाँ रूट यूज़र का पासवर्ड डिफाइन करना होगा दूसरी मशीन पर। जैसे हम एंटर प्रेस करेंगे सारी की सारी फाइल्स कॉपी हो चुकी होंगी। और अब हम इनको वेरीफाई करते हैं तो हम चलते हैं हमारे डेस्टिनेशन सर्वर पर और हम यहाँ एल एस कमांड का यूज़ करेंगे। तो ये डेटा यहाँ एक्चुअली कॉपी हो जाना चाहिए था लेकिन इसमें ये कॉपी हुआ नहीं है। एक बार वापस आते हैं, दोबारा चलते हैं। नहीं, डेटा कॉपी नहीं हो पाया। आई थिंक हमने कुछ मिस्टेक की है। rsync हाइफन वी, उसके बाद हमने लिखा ई Backup source, backup source के बाद मुझे यहाँ एस्ट्रिक लगाना चाहिए था, root at the rate IP address और Backup डेस्टिनेशन। दोबारा से पासवर्ड एंटर करते हैं। हाँ, इस बार कॉपी हो गया। मैं एक्चुअली एस्ट्रिक लगाना भूल गया था तो उसकी वजह से उसने फिर चूज़ नहीं किया कि कौन सी फाइल को कॉपी करना है। अब हम दोबारा चेक करते हैं क्लाइंट मशीन पर, तो देखिए यहाँ सारी की सारी फाइल्स कॉपी हो चुकी हैं। और मैं आपको दिखा देता हूँ कि कंटेंट्स जो हैं इन फाइल्स के अंदर वो एज इट इज़ हैं जैसे हमने वहाँ सोर्स साइड में मेंशन किए थे। देखिए इसमें आपको लिखने को मिल रहा है Nehra Classes आर ऑसम। तो इस तरीके से आप मैनुअली एक मशीन से दूसरी मशीन पर डेटा को कॉपी कर पाएंगे rsync कमांड का यूज़ करते हुए। अब अगर हमें इस प्रोसेस को ऑटोमेट करना हो तो हम कैसे करेंगे? तो हम एक बार दोबारा चलते हैं क्लाइंट मशीन में और हम एक बार वेरीफाई कर लेते हैं कि हम सेम लोकेशन में हैं बिल्कुल। और अब हम यहाँ जितनी भी फाइल्स हैं उनको यहाँ से रिमूव कर लेंगे, क्योंकि मैं अब आपको दोबारा से ऑटोमेशन के थ्रू ये वाला काम करके दिखाने वाला हूँ। तो ये जो फाइल्स हैं इनको हम यहाँ से रिमूव करने वाले हैं।
चलिए, मैंने सारी फाइल्स यहाँ से इरेज कर दी हैं और अब हम <clears throat> क्योंकि हमें ये काम ऑटोमेट करना है, हम चाहते हैं कि मैनुअली हमें RSYNC कमांड बार बार ना चलाना पड़े, ये काम ऑटोमेटिकली होता रहे, ऑटोमेटिकली हमारा डेटा Backup सोर्स से Backup डेस्टिनेशन पर जाता रहे। तो उसके लिए हम वापस आएंगे अपने सर्वर पर और हम यहाँ पासवर्ड लेस ऑथेंटिकेशन का सेट करेंगे, क्योंकि जब तक पासवर्ड लेस ऑथेंटिकेशन नहीं होगा हमें पासवर्ड मैनुअली एंटर करना होगा और फिर हमें यहाँ बीच में मैनुअल इंटरवेंशन की ज़रूरत पड़ेगी। तो हमें यहाँ पहले एस एस एच कीज़ को जनरेट करना होगा, तो हम यहाँ कमांड चलाएंगे S S H hyphen keygen. Process आपको मालूम है, मैं पहले ही आपको बता चुका हूँ, इसलिए मैंने वो सेशन पहले कंडक्ट किया था। उसके बाद या तो आप यहाँ जो ये की आपने जनरेट की, इसको जो आपकी क्लाइंट मशीन है, जो आपका डेस्टिनेशन सर्वर है, उसकी रूट डायरेक्टरी के अंदर डॉट एस एस एच के अंदर ऑथराइज्ड अंडरस्कोर कीज़ के नाम से इसकी पब्लिक आर एस ए की फाइल को कॉपी कर दें, या फिर मैनुअली इस काम को करने के बजाय आप चाहें तो S S H hyphen copy hyphen I D command का यूज़ करें। उससे क्या होगा, ऑटोमेटिकली ये पासवर्डलेस ऑथेंटिकेशन आपका एस्टेब्लिश हो जाएगा, ये की वहाँ ऑटोमेटिकली कॉपी हो जाएगी। तो आप लिखें S S H hyphen copy hyphen I D hyphen I और उसके बाद रूट और दूसरी मशीन का I P address. उसके बाद ये पासवर्ड के लिए आपको प्रॉम्प्ट करेगा, पासवर्ड देकर एंटर प्रेस करेंगे तो ये फाइल वहाँ कॉपी हो जाएगी। अब एक बार हम चेक करते हैं कि क्या जो हमने पासवर्डलेस ऑथेंटिकेशन सेटअप किया था वो काम कर भी रहा है या नहीं। तो चलिए मैं रूट एट द रेट दूसरी मशीन का आईपी एड्रेस और उससे पहले एस एस एच लिखता हूँ, एंटर प्रेस करता हूँ, तो देखिए पासवर्डलेस ऑथेंटिकेशन हमारा यहाँ काम कर रहा है और मैं अभी हमारे Backup डेस्टिनेशन सर्वर पर आ चुका हूँ। अब मैं एक बार यहाँ से वापस आ जाता हूँ और अब मैं आपको बताऊंगा कि हमें आगे और क्या करना होगा इस प्रोसेस को ऑटोमेट करने के लिए। तो आपको मालूम है कि हम यहाँ फिर एक स्क्रिप्ट बनाएंगे, तो स्क्रिप्ट के हम अंदर हम वो कमांड मेंशन करेंगे जो अभी हमने चलाई थी। तो हम यहाँ रूट के अंदर, मतलब रूट यूज़र की जो होम डायरेक्टरी है उसके अंदर एक Backup डॉट एस एच नाम से स्क्रिप्ट क्रिएट कर लेते हैं और इस स्क्रिप्ट के अंदर ये पूरी कमांड हम यहाँ मेंशन करेंगे। और मैं चाहता हूँ कि ये बैश स्क्रिप्ट हो, तो उसके लिए हम लिखेंगे hash bang slash bin slash bash और फिर ये जो स्क्रिप्ट है, ये जो कमांड है, ये हम यहाँ मेंशन कर देंगे। मेक श्योर करना है आपको कि आप यहाँ एस्ट्रिक ज़रूर लगाएं, जैसा कि मैंने पिछली बार नहीं किया था। तो आप यहाँ पहले जो बाइनरी फाइल है RSYNC की उसका पूरा पाथ मेंशन करेंगे, हाइफन ए वी लगाएंगे, ऑल और वर्बोस के लिए हाइफन ई लगाएंगे ताकि आप एस एस एच का ऑप्शन यूज़ कर सकें। फिर आप एस एस एच लिखेंगे, Backup सोर्स डायरेक्टरी का पूरा पाथ और उन फाइल्स के लिए आप यहाँ एस्ट्रिक लगाएंगे और फिर root at the rate I P address और डेस्टिनेशन सर्वर की जो लोकेशन है डायरेक्टरी की उसका पूरा पाथ यहाँ मेंशन करेंगे और इस फाइल को सेव कर देंगे। अब आप इस फाइल पर एग्जीक्यूट परमिशन ज़रूर लगाएंगे।
तो आप यहाँ लिखें C H mod plus X और उसका पूरा पाथ, ताकि इस पर एग्जीक्यूट परमिशन अप्लाई हो सके। अब जैसे ये फाइल एग्जीक्यूट होगी ऑटोमेटिकली ये फाइल्स को कॉपी कर देगी हमारे रिमोट मशीन पर। और अब हम यहाँ Crontab की हेल्प से इसको करेंगे ताकि हम इसको ऑटोमेट कर सकें। लेकिन उससे पहले मैं आपको एक बार दोबारा लेकर चलता हूँ हमारे डेस्टिनेशन सर्वर पर और मैं आपको दिखा देता हूँ कि अभी यहाँ कोई भी फाइल्स मौजूद नहीं है। फिर वापस आ जाते हैं और अब हम यहाँ कमांड चलाएंगे Crontab हाइफन ई। अगर आपको स्पेसिफिक टाइम पर Backup लेना है, सपोज कीजिए 12 बजे या 6 घंटे के बाद, तो आप उसके हिसाब से वो टाइम वहाँ सेट कर लेंगे। अगर आप हर मिनट में उसको Backup को लेना चाह रहे हैं तो फिर आप यहाँ हर मिनट के हिसाब से आप उसको सेट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ लिखता हूँ Crontab हाइफन ई और मैं चाहता हूँ कि हर मिनट में Backup होता रहे, तो उसके लिए मैं यहाँ 5 एस्ट्रिक लगाऊंगा, हर मिनट, हर घंटे, हर दिन। आपको मालूम ही है, वो सब मैं बता ही चुका हूँ पहले आपको कि Crontab कैसे काम करता है। उसके बाद आप यहाँ लिखेंगे स्लैश बिन स्लैश बैश, क्योंकि यहाँ हम बैश शेल का यूज़ करेंगे तो यहाँ बैश वाली स्क्रिप्ट की जो बाइनरी फाइल है, बैश वाली जो बाइनरी फाइल है उसका पूरा पाथ मेंशन करेंगे और उसके बाद जो स्क्रिप्ट फाइल है उसका पूरा पाथ हम यहाँ मेंशन कर देंगे। फिर इस फाइल को सेव करेंगे तो Crontab जो है वो अब यहाँ सेट हो चुका है। Crontab हाइफन एल से आप इसको देख पाएंगे और आप इन टास्क्स की डिटेल्स को अगर देखना चाहते हैं कि Crontab काम कैसे कर रहा है तो उसके लिए आप यहाँ tail hyphen F var log cron अगर लगा देंगे तो यहाँ देखिए आपको यहाँ दिखेगा कि फाइल्स कॉपी होना शुरू हो चुकी हैं, क्योंकि हमने हर मिनट के हिसाब से Crontab लगा रखा है। अब हम वेरीफाई करेंगे कि या कि क्या ये फाइल्स वहाँ कॉपी हो भी रही हैं या नहीं। तो हम चलते हैं हमारे डेस्टिनेशन सर्वर पर और लिस्ट करते हैं कंटेंट्स को। तो देखिए सारी की सारी फाइल्स यहाँ कॉपी हो चुकी हैं, मैनुअली हमने इनको कॉपी नहीं किया था। और एक एक करके मैं आपको दिखा देता हूँ कि इनके अंदर कंटेंट्स क्या क्या हैं। देखिए वो सारे का सारा डेटा इनमें मौजूद है। अब मैं क्या करता हूँ, हमारे Backup सर्वर जो है उस पर वापस आ जाता हूँ, जो हमारा सोर्स सर्वर है जिस पर हमारा डेटा है। इसमें अब हम <clears throat> इस डायरेक्टरी के अंदर कोई नई फाइल बना लेते हैं। तो मैं यहाँ बना लेता हूँ एक new file dot T X T के नाम से एक फाइल, और उसके अंदर हम लिखते हैं hi this is a new test file, और हम चेंजेस को सेव कर देंगे। तो आप देखेंगे कि ये फाइल भी वहाँ ऑटोमेटिकली आपको कॉपी हुई मिलेगी। जैसे ही Crontab एग्जीक्यूट होगा तो अगले मिनट में ये फाइल यहाँ आपको देखने को मिल जाएगी। और मैं यहाँ एक बार आपको डिटेल्स भी दिखाना चाहूँगा क्रोन के अंदर चल क्या रहा है। तो देखिए न्यू फाइल यहाँ कॉपी हो चुकी है, हमें यहाँ मैसेज मिल गया है क्रोन लॉग के अंदर। अब हम चलते हैं दोबारा डेस्टिनेशन सर्वर पर और लिस्ट करते हैं कंटेंट्स को। तो देखिए न्यू फाइल के नाम से यहाँ एक फाइल आ चुकी है, इसको हम देखते हैं। तो जैसे ही हमने वहाँ चेंजेस किए ओरिजिनल डेटा में, वो चेंजेस यहाँ हमें देखने को मिल गए और उसके अंदर वो सेम डेटा आपको देखने को मिल रहा है जो वहाँ पहले था। अब हम क्या करते हैं, वापस आते हैं अपने Backup सर्वर में, जो हमारा सोर्स सर्वर है एक्चुअली। इसके अंदर ये जो न्यू फाइल हमने बनाई है इसमें कुछ और डेटा हम यहाँ ऐड कर देते हैं।
Nehra classes are best और सेव कर देते हैं इस फाइल को। और हम यहाँ एक बार दोबारा क्रोन लॉग की डिटेल्स को चेक करना चाहेंगे और फिर वापस चलेंगे डेस्टिनेशन सर्वर पर, लिस्ट करेंगे कंटेंट्स को। तो न्यू फाइल यहाँ पहले से थी, अब हम देखेंगे कि क्या ये जो न्यू फाइल यहाँ बन रही है इसमें हमने जो चेंजेस किए हैं हमारे ओरिजिनल सर्वर में, जो हमारा सोर्स सर्वर है, जो हमारा डेटा है जहाँ, वहाँ जब हमने इसमें चेंजेस किए, क्या वो चेंजेस हमें यहाँ देखने को मिलेंगे या नहीं। तो देखिए Nehra Classes आर बेस्ट, मतलब डेटा सिंक्रोनाइज हो रहा है। ये फाइल्स को तो चेक कर ही रहा है, फाइल्स के अंदर लिखा क्या है उस चीज़ को भी चेक कर रहा है। तो फाइल के अंदर हमने जो चेंजेस किए वो चेंजेस ऑटोमेटिकली यहाँ इफेक्ट होने लगे। तो ये बहुत ही अच्छी यूटिलिटी है RSYNC रिमोट सिंक्रोनाइजेशन। अब हम यहाँ कुछ डायरेक्टरीज भी बना लेते हैं और मैं एक बार आपको दिखा देता हूँ कि यहाँ कुछ डायरेक्टरीज भी हमने बना बना ली हैं। और हम क्रोन लॉग को चेक करेंगे और फिर हम उधर चेक करेंगे कि क्या एक्चुअली उधर हमें ये चेंजेस देखने को मिलते भी हैं या नहीं। तो अभी वेट करते हैं जब तक क्रोन जॉब हमारा रन हो रहा है और थोड़ी देर के बाद ये यहाँ हमें दिखना शुरू हो जाएगा। चलिए चेक करके देखते हैं। तो देखिए डायरेक्टरीज भी इधर कॉपी हो चुके हैं। तो क्योंकि हम ऑप्शन हाइफन ए का यूज़ कर रहे हैं तो जो कुछ भी डेटा होगा हमारे सोर्स साइड में वो ऑटोमेटिकली डेस्टिनेशन साइड में सिंक हो जाएगा, सिंक्रोनाइज हो जाएगा। और इस तरीके से हम Backup ले सकते हैं, उसको ऑटोमेट कर सकते हैं, किसी स्पेसिफिक टाइम पे उसको रन कर सकते हैं बहुत ही आसानी के साथ। उसमें कोई बहुत ज़्यादा रॉकेट साइंस की ज़रूरत नहीं है, कोई टूल यूज़ करने की हमें ज़रूरत नहीं है। और मुझे उम्मीद है कि ये सेशन आपको अच्छा लगा होगा, आपको इससे कुछ नया ज़रूर सीखने को मिला होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो आप चाहें तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर सकते हैं। ये ट्रेनिंग 9 से 10 के बीच हम आपके लिए लेकर आते हैं, मंडे, वेडनेसडे और फ्राइडे को। और अगर यहाँ आज की तरह 60 से ज़्यादा लोग लाइव फीड पर रहेंगे तो मैं आपको गारंटी देता हूँ कि मैं 3 सेशन ज़रूर कंडक्ट करता रहूँगा इस ट्रेनिंग में, जब तक ये RHCSA कंप्लीट ना हो जाए, RHCE कंप्लीट ना हो जाए और Ansible और Shell Scripting हम कंप्लीट ना कर दें हैं। लेकिन अगर आप लगातार ज्वाइन नहीं करेंगे, स्ट्रेंथ कम रहेगी, तो फिर हमें नंबर ऑफ सेशंस को यहाँ रिड्यूस करना पड़ेगा। और फास्ट ट्रैक ट्रेनिंग से इसका कोई लेना देना नहीं है। यहाँ आप अपनी पेस पर सीख सकते हैं, अपने हिसाब से सीख सकते हैं। जब आपको ज़रूरत लगे तब आप मेंबरशिप ज्वाइन कर सकते हैं, उसको रिन्यू कर सकते हैं। जब आपके पास टाइम ना हो उसको पॉज कर सकते हैं। हालांकि जो फास्ट ट्रैक ट्रेनिंग है वो अच्छी है, जल्दी कंप्लीट हो जाएगी, लेकिन वहाँ आपको लाइव सेशंस जो हम कंडक्ट करेंगे ट्रेनिंग के उनको ज्वाइन करना ही होगा। हालांकि हम आपको रिकॉर्डिंग्स प्रोवाइड करेंगे, लेकिन कोई भी ट्रेनिंग अगर आप लाइव ज्वाइन करते हैं तभी उसका फ़ायदा है, क्योंकि आप वहाँ क्वेश्चंस पूछ सकते हैं, आपके डाउट्स क्लियर हो सकते हैं वहाँ। अगर आप बाद में रिकॉर्डिंग्स देखते हैं तो उसमें इतना मज़ा नहीं आता है। तो जो लोग यहाँ हमसे जुड़े हुए हैं मेंबरशिप लेकर, वो ये बिल्कुल ना समझें कि वो ट्रेनिंग इससे बिल्कुल अलग है, उसमें कुछ अलग से हम पढ़ा रहे हैं। सारी चीज़ें यही हैं जो मैं यहाँ लाइव सेशंस में Hindi में डिलीवर करूँगा, वहाँ मैं उनको English में डिलीवर करने वाला हूँ Hindi के साथ साथ और उनको हम कोशिश करेंगे कि डेढ़ से दो महीने में हम उसको ख़त्म कर दें। उन लोगों के लिए वो ट्रेनिंग हम लेकर आए हैं जो लोग चाहते हैं कि फटाफट ये कोर्स कंप्लीट हो सके। जिनके पास जल्द समय है, जो जल्दी नहीं करना चाहते, वो यहाँ मैं कहूँगा कि मेंबरशिप लेकर ही कंटिन्यू कर सकते हैं। और अगर आप English में वीडियोस को देखना चाहते हैं तो आप फिर यहाँ स्टैंडर्ड लेवल की मेंबरशिप ले सकते हैं। अगर आप Hindi वाली वीडियोस पर एक्सेस चाहते हैं तो उसके लिए आपको बेसिक लेवल की मेंबरशिप लेनी होती है और उसको लेने का तरीका बहुत आसान है। आप चाहें तो ज्वाइन बटन पर क्लिक कर सकते हैं, आप चाहें तो पिन यूआरएल पर क्लिक करके भी उसको ज्वाइन कर पाएंगे। चलिए अब मैं वापस आऊँगा, आपके कमेंट्स लूँगा। थोड़ी लाइटनिंग की प्रॉब्लम है इसलिए आपको ये ग्रीन लाइन्स आज यहाँ देखने को मिल रही होंगी। थोड़ा पानी पी लेता हूँ फिर। Ritu Sehrawat ji good evening. Rajesh Venkat कह रहे हैं ट्रेनिंग की ड्यूरेशन कितनी है? ट्रेनिंग की ड्यूरेशन मैंने आपको बता दिया, जो फास्ट ट्रैक ट्रेनिंग है डेढ़ से दो महीना, और यहाँ यूट्यूब पर मान के चलिए कम से कम छः महीने। अमित पांडे जी ने बता दिया कि डेढ़ महीना लगने वाला है। Devendra Kumar ji, for fast track how many days in a week training will be given? It will be three days a week, two hours each session. और मैं ये सारी डिटेल्स पहले ही बता चुका हूँ, आपने अगर देखा होगा हमारे टेलीग्राम ग्रुप में तो वहाँ आपको पता चल गया होगा। चंद्र शर्मा जी कह रहे हैं वाइटास Backup एक्रोनिस Backup से मैं विंडोज़ एंड Linux का Backup लेता हूँ। <clears throat> ओके, हाँ, बहुत सारे टूल्स होते हैं और जिनका हम यूज़ करते हैं Backup लेने के लिए, लेकिन ये जो RSYNC वाली कमांड है इसका भी आपको पता होना चाहिए। टेप ड्राइव वाला मैकेनिज्म थोड़ा स्लो और पुराना है, तो आने वाले टाइम में वो आपको देखने को नहीं मिलेगा। हैंगआउट बड़ी करें, interesting session today, thank you. Kalpesh ji कह रहे हैं फास्ट ट्रैक का सिलेबस क्या है? फास्ट ट्रैक का syllabus I have already shared in the Telegram channel, so if you have if you have not gone through this syllabus you can join our Telegram channel, you can see this syllabus there. Harish Madhubani ji नमस्ते। आतिफ सहजाद जी गुड इवनिंग। मयूर चमन जी चलो भाई लोग ऑफिस के लिए निकलता हूँ, बाद में देखता हूँ। ओके चलिए निकल जाइए, बाय बाय। <laughs> सावंत त्यागी डेस्टिनेशन सर्वर पर भी RSYNC पैकेज ज़रूरी होता है क्या? हाँ जी बिल्कुल, तभी वो जो कमांड हम यहाँ यूज़ कर रहे हैं वो काम करेगी। अभिजीत जोशी कह रहे हैं RSYNC डेमन भी होता है ना सर, जो मॉड्यूल्स यूज़ करता है, जिस तरह से पोर्ट 83 का हम यूज़ करके RSYNC. जी हाँ बिल्कुल, मैंने आपको बताया कि RSYNC डेमन भी हम यूज़ करते हैं, उसमें फिर हम पोर्ट स्पेसिफाई कर सकते हैं, क्योंकि वहाँ जो ये RSYNC डीमन है ये टीसीपी पर काम करता है, और ये जो हम यहाँ यूज़ कर रहे हैं ये हम एसएसएच के साथ इसका यूज़ कर रहे हैं, तो यहाँ पोर्ट नंबर 22 का हम यूज़ कर रहे हैं। बिल्कुल सही कहा आपने। अभिजीत जोशी कह रहे हैं सर RSYNC Command rsync D daemon firewall में ऐड करना होगा ना, तो एस एस एच पोर्ट अगर आर सिंक कमांड का यूज़ करता है। देखिए अगर आप एस एस एच का पोर्ट यूज़ कर रहे हैं तो एस एस एच तो ऑलरेडी फायरवॉल में एडेड है, तो अलग से आपको करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप कोई कस्टम पोर्ट वहाँ डिफाइन कर रहे हैं तो उसको आपको फिर फायरवॉल में ऐड करना होगा, अदरवाइज फायरवॉल आपके एक्सेस को ब्लॉक कर देगा। Dinath Pal ji good evening. Harish Palekar कह रहे हैं super, thank you. Ramesh Manjhi nice. Can we use X V F for compressed backup? Yes you can. Mustafa ji कह रहे हैं nice session, thank you, thanks a lot. अब Abdul Rashid, what is the difference between S C P and R sync? S C P जो है वो सर्वर कॉपी के लिए है। देखिए आर सिंक जो है वो सिंक्रोनाइजेशन करेगी, एस सी पी जो है वो सिर्फ कॉपी करेगी, तो यहाँ आपको फिर उसको मैनुअली बार बार रन करना पड़ेगा। आर सिंक में क्या है, अगर फाइल एग्जिस्ट करती है तो उसके अंदर क्या चेंजेस हैं उनको भी ये कमांड चेक करती है और वहाँ फिर वो सीधे ओवरराइट करेगी, तो ये डिफरेंस है। <clears throat> नयन मुले हाय। रमेश मांझी कह रहे हैं फास्ट ट्रैक का वीडियो मेंबरशिप वाले देख सकते हैं क्या? देखिए अभी नहीं देख पाएंगे फास्ट ट्रैक के वीडियो, फास्ट ट्रैक वाली ट्रेनिंग के वीडियोज़ को मेंबरशिप वाले लोग। आने वाले टाइम में जब छः सात महीने हो जाएंगे इस ट्रेनिंग को कंप्लीट होने के बाद, तब हम उनको पब्लिक करेंगे। अभी हम उनको सिर्फ प्राइवेट रखेंगे और उन्हीं लोगों को एक्सेस देंगे उसका जो हमारे उस ट्रेनिंग प्रोग्राम का हिस्सा है, और वो लोग उसको लाइफ लॉन्ग फिर एक्सेस कर पाएंगे। नैन मुले कह रहे हैं sir first job R H L पे मिल सकती है क्या? थोड़ा सा मुश्किल है लेकिन मिल सकती है, छोटी कंपनी पकड़ लीजिए अगर जॉब नहीं मिल रही है तो। और सैलरी के लिए काम मत कीजिए, नॉलेज गेन करने के लिए काम कीजिए, और एक दो साल के बाद फिर आप वहाँ से स्विच कर सकते हैं जब आपको काम पूरा समझ में आ जाता है तो। <clears throat> करमवीर सिंह डागर कह रहे हैं sir take care as I can feel your health is not well. नहीं मैं बिल्कुल ठीक हूँ दोस्त, हेल्थ इज़ गुड, लेकिन थोड़ा जो है ना आज पॉल्यूशन ज़्यादा था, मुझे खांसी आ रही है बार बार। <clears throat> सुरेंद्र कुमार पटेल जी कह रहे हैं गुड इवनिंग। देवेंद्र कुमार कह रहे हैं और कितने सेशन बाकी हैं RHCSA में? RHCSA में मान के चलिए कम से कम 135 सेशन हम कंडक्ट करेंगे, 140 भी हो सकते हैं, और अभी हम 84 कंप्लीट कर चुके हैं। नाजिमा रहमान किचन कह रहे हैं nice video sir ji, thank you. Omkar ji कह रहे हैं what is what is the solution for O S backup, thanks for today session. O S backup के लिए फिर आप टूल्स का यूज़ करते हैं पूरा एंटायर Backup लेने के लिए, जैसे कि टी एस एम या फिर साइमेंटेक, जो कि मैंने आपको बताया दोनों बहुत ही पॉपुलर हैं, आप एक बार गूगल करके इनके बारे में जान सकते हैं। चंद्र शर्मा जी कह रहे हैं फास्ट ट्रैक Hindi में या English में? मैं ऑलरेडी बता बता चुका हूँ, क्योंकि वहाँ English वाले लोग भी हैं तो हमारा फोकस तो रहेगा English पर, लेकिन अगर किसी को समझ में नहीं आएगा तो Hindi में भी मैं उसको रिपीट करूँगा। अंकिता दास सर मैं चाहता हूँ धीरे धीरे सीखूँ, पर मेरा एक रिक्वेस्ट है, आप जूम पर जो क्लास लेंगे उसमें जितना भी सिखाएंगे उतना ही सिखाएंगे। यहाँ पर मैं <laughs> मैं ऐसा बंदा नहीं हूँ कि मैं वहाँ कुछ और सिखाऊँ और यहाँ कुछ और सिखाऊँ, मैं औरों की तरह नहीं करता हूँ। मैं यहाँ जो भी सेशंस ले रहा हूँ आप देख पा रहे होंगे कितना इन डेप्थ जाके मैं आपको सिखाने की कोशिश करता हूँ।
और मैं किसी को भी चीट नहीं करता हूँ। और मैंने जितना भी इसका प्राइस रखा है बहुत ही नॉमिनल रखा है अभी भी एज़ कंपेयर टू अदर्स, और मैं सेम कंटेंट डिलीवर करूँगा। और मैं यहाँ ही नहीं, जब मैं कॉर्पोरेट ट्रेनिंग्स लेता हूँ उनके मना करने के बावजूद भी मैं वहाँ इसी तरीके से पढ़ाता हूँ, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि ऐसा जब आप कोई किसी चीज़ के लिए पे कर रहे हैं तो वहाँ कोई भी चीज़ आपसे छूट जाए। तो आपको इस चीज़ की बिल्कुल चिंता करने की ज़रूरत नहीं है कि मैं यहाँ सिर्फ कम चीज़ें पढ़ा रहा हूँ, मैं वहाँ मैं इसको और ज़्यादा डिटेल में जाके पढ़ाऊँगा। बिल्कुल सिमिलर तरीके से ही मैं पढ़ाऊँगा, क्योंकि ऐसा कुछ नहीं है। मेरे लिए हर कोई यहाँ सेम है, हर कोई उतना ही इम्पोर्टेंट है। और जितने लोग मेंबरशिप ले रहे हैं ये मुझ पर ट्रस्ट करके मेंबरशिप ले, ले रहे हैं, इसलिए सीख भी रहे हैं, तो मैं किसी के साथ कभी ऐसा काम नहीं करूँगा। हैंगआउट बड़ी कह रहे हैं when we have Ansible why we need rsync. देखिए हर जगह Ansible यूज़ नहीं होता, हो सकता है वहाँ Ansible यूज़ ना हो रहा हो जिस सर्वर का आप Backup लेना चाह रहे हैं। तो RSync ऐसा नहीं है कि Ansible आ गया तो RSync चला गया। RSync अपनी जगह यूज़फुल है, Ansible अपनी जगह है, और RSync जो है Backup के लिए ज़्यादा बेटर यूटिलिटी है अगर आप सिंगल सर्वर का Backup लेना चाहते हैं तो। आकर्ष गुप्ता कह रहे हैं सर ज्वाइन तो मैंने कर लिया है फास्ट ट्रैक वाला, पर आपका अभी लग रहा है कि बेसिक्स उतने ही अच्छे, पर अभी लग रहा है कि बेसिक्स उतने अच्छे नहीं हैं। देखिए अगर आपके बेसिक्स अच्छे नहीं हैं तो आप हमारे वीडियोस की हेल्प से अपने बेसिक्स क्लियर कर लीजिए। तो वहाँ फास्ट ट्रैक कोर्स का मतलब यही है कि हम ये मान के चल रहे हैं कि आपको RHCSA जितना अभी तक मैंने यहाँ कराया है वो आपको आता है। अगर आपको उतना RHCSA नहीं आता है, अभी आपके पास 10-11 दिन का समय है, आप इन सारे वीडियोस को गो थ्रू कर लीजिए और आपका RHCSA complete हो जाएगा। क्योंकि वहाँ मैं बेसिक्स इस तरीके से नहीं करा पाऊँगा, क्योंकि अदरवाइज़ वो कोर्स फिर 100 घंटे में भी कंप्लीट नहीं होगा। फास्ट ट्रैक का मतलब ये है कि हम उसको 50 से 60 घंटे में हर हाल में कंप्लीट करेंगे। Abhijit Joshi, okay sir, clear, nice session, thank you once again. बहुत बहुत धन्यवाद, आप लगातार जुड़ते हैं हर सेशन में अभिजीत भाई। अब्दुल राशिद जी धन्यवाद। अंकिता दास, इसी टाइम पर लोग स्टार्ट किया है जूम पर क्लास, मेरे पास अभी इतना पैसा नहीं है, नेक्स्ट बैच से स्टार्ट करूँगा। देखिए ऐसा कुछ नहीं है, आप मेंबरशिप लेकर भी सीख सकते हैं। ये उन्हीं लोगों के लिए है जो अफोर्ड नहीं कर सकते, जिनको प्रॉब्लम्स हैं। जल्दबाजी मत कीजिए दूसरों के दिखाए में आके, आप अपने हिसाब से अपनी पेस पे लर्न कीजिए, मेंबरशिप ले लीजिए। अदरवाइज जो वीडियोस पब्लिक हैं उनसे पहले आप सीखने की कोशिश कीजिए। अखिलेश माथुर कह रहे हैं same command works in Debian also. हाँ जी बिल्कुल।
हरीश कुमार कह रहे हैं सर आपका कंटेंट बहुत ही सही है, Linux इतना अच्छा कभी समझ नहीं आया। बहुत बहुत धन्यवाद। अभिषेक कुमार कह रहे हैं सर हम सब इस तरह से कितने टाइप का Backup ले सकते हैं? हर तरह की फाइल या डायरेक्टरी का आप Backup ले सकते हैं। हाँ, अभिनव कुमार कह रहे हैं फास्ट ट्रैक कंटेंट सेम होगा जो यहाँ यूट्यूब पे दोगे। हाँ जी बिल्कुल सेम होगा, और मैं तो ये कहूँगा कि यहाँ और ज़्यादा ज़्यादा सेशंस आपको देखने को मिलेंगे, क्योंकि यहाँ हमारे पास कोई टाइम लिमिट या बाउंडेशन नहीं है। वहाँ हम जो है लिमिटेड हैं उस कंटेंट के साथ, उसको उस टाइम फ्रेम के अंदर डिलीवर करने के लिए। नयन मुले कह रहे हैं सर मैं टेक्निकल सपोर्ट इंजीनियर हूँ, क्या मैं रेल में जा सकता हूँ? बिल्कुल आप जा सकते हैं, लेकिन जब आप स्विच करें तो आप जो है ये ना बताएं कि मैं टेक्निकल सपोर्ट इंजीनियर था, आप ये बताएं कि मैं ओएस पर काम करता था, Redhat पर, और तब तक आप अच्छी नॉलेज गेन कर लें, क्योंकि आपका जो एक्सपीरियंस लेटर है उसमें कहीं नहीं लिखा होता कि आप क्या काम करते हैं, वहाँ सिर्फ आपकी डेजिग्नेशन होती है। Nazima Rahman kitchen, yes sir you are great, thank you जी, ऐसा नहीं है, ग्रेट आप लोग हैं। नैन मुले कह रहे हैं क्ला क्या क्लाउड पर? हाँ जी क्लाउड पर भी जा सकते हैं, नॉलेज है तो आप कहीं भी जा सकते हैं, नॉलेज आपको कहीं से कहीं ले जाएगी, अगर आपके पास नॉलेज है कोई आपको आगे बढ़ने से नहीं रोक पाएगा। सूर्य नारायण जी कह रहे हैं the rsync, we are copying the data on the same machine to different directory. Yes we can copy the data to the different directory definitely. Nayan Mule बहुत अच्छे वीडियोस बना रहे हैं सर, और आपकी आप बहुत ही अच्छा पढ़ाते हो, thank you ji, thank you so much. Vikas Sharma कह रहे हैं हेलो। अमित पांडे कह रहे हैं थैंक यू सर, बहुत बहुत धन्यवाद अमित भाई, आप भी सारे सेशन ज्वाइन करते हैं, काफ़ी मदद भी करते हैं दूसरों की, और मेरा आधा काम आपने संभाल रखा है, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो दोस्तों सबके कमेंट्स मैंने ले लिए हैं, आई डोंट थिंक किसी को कोई और डाउट रहा होगा। और हमारे पास एक सीट वैकेंट है, मैंने आपको पहले भी बताया फास्ट ट्रैक कोर्स के लिए, और चार लोग ऐसे हैं जो भी रिजर्व्ड हैं, मतलब एक तारीख तक का उनका समय दिया गया है, अगर वो नहीं ज्वाइन करते हैं तो चार सीट्स और हम अवेलेबल करा पाएंगे एक अप्रैल के बाद। पाँच तारीख जो है वो लास्ट डेट है रजिस्ट्रेशन की, दस तारीख से आपका फास्ट ट्रैक वाला कोर्स हम स्टार्ट कर देंगे जूम पर। तो जितने लोग जल्दी से सीखना चाहते हैं वो फटाफट रजिस्ट्रेशन कंप्लीट कर सकते हैं। और एक छोटी सी बड़ी दुखद बात, मतलब मैं हालांकि शेयर नहीं करना चाह रहा था, बताऊंगा ज़रूर। कल हमारे एक बहुत पुराने सब्सक्राइबर हैं चैनल के, उन्होंने हमारे साथ धोखा किया, मुझे बहुत बुरा लगा। उन्होंने पेमेंट स्क्रीनशॉट की जगह एयरटेल फाइबर का जो लीफलेट होता है उसका फ़ोटो अटैच कर दिया, और वो हमारे फास्ट ट्रैक ट्रेनिंग वाले कोर्स में रजिस्ट्रेशन करके ज्वाइन हो गए। और मुझे दो घंटे लगे ये पता करने में कि किसने ऐसा किया है जिसने पेमेंट नहीं किया और ग्रुप ज्वाइन कर लिया। नाम डिस्क्लोज़ नहीं करूँगा, उन्होंने मुझे रिप्लाई भी नहीं किया, और मैं उनको दो साल से जानता था, मतलब it is a ब्रीच ऑफ ट्रस्ट, तो मुझे बहुत बुरा लगा और मुझे ऐसी उम्मीद नहीं थी। तो ऐसा नहीं करना चाहिए। अगर आपको कोई प्रॉब्लम है आप मुझे बता सकते हैं और मैं कभी भी किसी को मना नहीं करता हूँ हेल्प करने से। आप चाहें तो मेंबरशिप लेके ज्वाइन कर सकते हैं। मैं कभी मेंबरशिप के लिए भी फोर्स नहीं करता हूँ किसी को भी, आपने देखा होगा। मेंबरशिप आप जब चाहें तब कंटिन्यू करें, भले पाँच दिन छः दिन डिले से कर लें, लेकिन ऐसा काम नहीं करना चाहिए क्योंकि गुरु को <laughs> धोखा देना बहुत ही गलत बात है। मैं मतलब ऐसा सोच भी नहीं सकता कि मैं तो ऐसा नहीं कर सकता किसी के साथ। विकास शर्मा कह रहे हैं awesome thumbnail and background quality of stream is improving day by day. Thank you जी, आ गए आप। अंकिता दास कह रहे हैं Linux रियली बहुत ईजी लगता है अभी सर मुझे आपका वीडियो देखने के बाद। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद। संजीव मिश्रा जी कह रहे हैं very informative session, thank you, thank you so much. चलिए एक बार मैं दोबारा आपसे गुजारिश करूंगा कि आप अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, बेल नोटिफिकेशन ज़रूर ऑन कर लें, तभी आप यहाँ कमेंट कर पाएंगे। और हमारे चैनल का कम्युनिटी टैब आप रेगुलर बेसिस पर विजिट करते रहें, वहाँ आपके लिए बहुत कुछ है, बहुत सारा स्टडी मटेरियल, बहुत सारे एम सी क्यूज़ मैं वहाँ आपके लिए पोस्ट करता रहता हूँ। और जितने लोग फास्ट ट्रैक कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं वो फटाफट रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। अब मैं आपको मिलूँगा मंडे को नौ बजे, जहां मैं आपके लिए फायरवॉल का सेशन लेकर आऊँगा, क्योंकि हम सिक्योरिटी मॉड्यूल्स के सेशन स्टार्ट करने वाले हैं। सैटरडे को मैं आउट ऑफ स्टेशन हूँ, तो हम इस वीक सैटरडे को कोई सेशन कंडक्ट नहीं कर पाएंगे, उसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा। मंडे को मिलता हूँ नौ बजे, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, good night and take care.